नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। देश भर में आठ राज्यों में जो अट्ठावन सीटों के लिए मतदान हुआ है आज, उस पर तो मैंने एक वीडियो अलग से बनाया है जो ocn network पर चल रहा है। आ, उसे मैं इस चैनल पर भी दूंगा, omkar chaudhary show पर भी, तो उसको आप डिटेल देख पाएंगे। कुछ मित्रों ने हरियाणा के बारे में जानना चाहा था और कुछ ने दिल्ली के बारे में अपनी दिलचस्पी व्यक्त की थी। हरियाणा पर मैं कल खुद चूंकि रोहतक में था, और रोहतक में इसलिए था कि रोहतक को हरियाणा की राजनीतिक राजधानी माना जाता है, पॉलिटिकल कैपिटल माना जाता है। तो रोहतक से आपको थोड़ा पल्स पता लग जाते हैं, और रोहतक इसलिए भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि वो भूपेंद्र सिंह हुड्डा के परिवार का गढ़ रहा है, और जो सो कॉल्ड जाट बेल्ट मानी जाती है हरियाणा की, वो और जींद वगैरह जो है उसके गढ़ माने जाते हैं। तो वहाँ पर जाट किसके फेवर में जाने वाले हैं उसका भी पता लग जाता है। तो उस पर भी वीडियो मैंने डाल दिया था, वो चल रहा है और बहुत सारे लोगों ने देखा भी है। वो मेन चैनल पर, ocn network पर तो पचास हज़ार से ज़्यादा लोग उसको देख चुके हैं, दूसरे चैनलों पर भी वो और मैं मैंने इसलिए उल्लेख किया उस वीडियो का क्योंकि कल मैं खुद जीरो ग्राउंड जीरो पर था, लोगों से बात करके मैंने वो वीडियो डाला है। और मेरा ये अनुमान हरियाणा के लिए है कि हरियाणा की इस बार भी दस की दस सीटें भारतीय जनता पार्टी जीत सकती है। थोड़ा बहुत जो फाइटिंग दिखाई दे रही है वो सिरसा, जहां से कुमारी सैलजा और भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर कांग्रेस के ही पूर्व प्रदेश अध्यक्ष अशोक तंवर लड़ रहे हैं, उन दोनों के बीच में है। इसी तरीके से रोहतक में जो वर्तमान सांसद हैं बीजेपी के अरविंद शर्मा और जो निवर्तमान सांसद जो दो हज़ार पाँच में भी चुने गए थे उपचुनाव में, दो हज़ार नौ में भी, दो हज़ार चौदह में भी, दीपेंद्र हुड्डा, भूपेंद्र हुड्डा के बेटे, उनके बीच में चुनाव है। और रोहतक में आज जो ट्रेंड रहा है वोटिंग का, उससे ये पता चल रहा है कि भारतीय जनता पार्टी का एज है, यानी भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में वहां खुल करके वोट हुआ। और जो पिछली बार दो हज़ार उन्नीस में जिसने पूरा अंतर कर दिया था कोसली, जहां से भारतीय जनता पार्टी को करीब पचहत्तर हजार वोटों की लीड मिली थी, इस बार भी कोसली ही एक बड़ा अंतर करने वाली है। इस बार कोसली की जो लीड है वो नब्बे हजार के पार जा सकती है। कुछ लोगों का तो कहना है कि वहां से बीजेपी को एक लाख की लीड मिल सकती है। अगर ऐसा होता है तो रोहतक इस बार भी हुड्डा परिवार नहीं जीत पाएगा। आगे बढ़ने से पहले मैं उन तमाम दर्शकों को और शुभचिंतकों को धन्यवाद करना चाहता हूं जिन्होंने हाल में चैनल को कंट्रीब्यूट किया है। और मैंने बस एक दो प्रोग्राम्स में ही ये जानकारी दी थी कि इधर जो भी राष्ट्रवादी यूट्यूबर हैं वो जिस तरीके से एक दुष्प्रचार के खिलाफ मोर्चाबंदी कर रहे हैं और ख़ास तौर से जो पश्चिमी इकोसिस्टम है उसके हम लोग कहीं ना कहीं शिकार भी हो रहे हैं। हमारी जो रीच है वो कमज़ोर की गई है, कम की गई है। चूँकि तकनीकी इंस्ट्रूमेंट्स उनके पास हैं तो यूट्यूबर्स पर किसी ना किसी रूप में एक बंदिशें लगाई जा रही हैं कि अधिक से अधिक लोगों तक वो ना पहुंचने पाएँ। और इसका एक असर होता है, हमारी आमदनी पर भी होता है, जो रेवेन्यू मिलता है यूट्यूब से उस पर भी होता है, विज्ञापन भी कम दिखाए जाते हैं। तो कई तरह के वो हथकंडे अपनाते हैं कि जो मोदी समर्थक हैं या जो राष्ट्रवादी हैं उनको किसी ना किसी रूप में हतोत्साहित किया जाए और उनको नुकसान पहुंचाया जाए। तो मैंने यही कहा था कि जो लोग सक्षम हैं वो अगर चैनल को कंट्रीब्यूट कर सकते हैं तो करें। मैं देख रहा हूं पिछले करीब एक डेढ़ सप्ताह में काफ़ी लोगों ने कंट्रीब्यूट किया है और मैं उन सबके प्रति धन्यवादी हूं, आभार व्यक्त करता हूं। दूसरे जो दिल्ली की लोगों ने पूछी थी, हरियाणा का मैंने बताया है, नेशनल एस्पेक्ट्स में पूरा सिनेरियो उसका मैंने एक वीडियो ऑलरेडी बना दिया है, अभी आधा पौना घंटा पहले वो ocn network पर चल रहा है और उसको करीब पैंतीस हजार लोग देख भी चुके हैं। दिल्ली को लेकर के जो लोगों ने जिज्ञासा व्यक्त की है कि दिल्ली में क्या हो रहा है, तो मेरा कहना ये है कि ये जो अरविंद केजरीवाल सुप्रीम कोर्ट से आए थे तो कुछ सोच समझ करके ही आए होंगे और या तो गलतफहमी होगी, जैसे 2014 में इन्होंने गलतफहमी पाल ली थी कि मैं तो नरेंद्र मोदी को भी टक्कर दे सकता हूँ, चुनौती दे सकता हूँ और वाराणसी पहुँच गए थे चुनाव लड़ने के लिए। अब वो रिजल्ट क्या रहा था सबको पता है। उसके बाद इनकी हिम्मत नहीं पड़ी कि नरेंद्र मोदी के साथ आमने सामने कहीं चुनाव मैदान में उतर सकें। और योगेंद्र यादव और कुछ दूसरे उनके उनके उस समय के सलाहकारों ने इनको चने के झाड़ पर चढ़ा दिया था कि आप तो बेहद लोकप्रिय हैं, पूरे देश में आपको लोग प्यार करते हैं और आप तो चढ़ जा बेटा सूली पर भली करे भगवान वाले अंदाज में। इनसे 434 कैंडिडेट पूरे देश में उतरवा दिए लोकसभा चुनाव में। <laughs> मतलब जो एक शहरनुमा अर्ध सर, अर्ध राज्य का मुख्यमंत्री, उसको चढ़ा दिया पेड़ के झाड़ पर और कहा कि आप तो पूरे देश में लड़ जाओ। 434 में से 416 या 418 की तो जमानत ही जब्त हो गई थी। और उसके बाद इनमें आपस में भी जूते पजार और आरोप प्रत्यारोप हुए। हम तो लड़ना नहीं चाहते थे, योगेंद्र यादव ने मुझे ये कह दिया, मुझे वो कह दिया। वही योगेंद्र यादव आजकल भी तमाम तरह की भविष्यवाणियाँ कर रहे हैं और इनकी भविष्यवाणी कितनी बार पिट चुकी है उत्तर प्रदेश के मामले में भी, केंद्र के मामले में भी, ये हम आप सब जानते हैं। और ये कौन लोग हैं और ये कितने निष्पक्ष, कितने तटस्थ, कितने स्वतंत्र हैं, ये भी हम जानते हैं। इनकी मंशा क्या है, ये किस विचारधारा से ग्रसित हैं और हमारे देश के भीतर भी और देश के बाहर की भी शक्तियाँ वो किस तरीके से नरेंद्र मोदी को बर्दाश्त नहीं कर पा रही हैं और जो हमारी विकास की और विरासत की यात्रा आगे बढ़ रही है, जो हमारे सांस्कृतिक पुनरुत्थान का एक गौरवशाली अध्याय इस समय लिखा जा रहा है, उसको लेकर के भी ये लोग कितने विचलित और परेशान हैं, ये हमसे छिपा हुआ नहीं है। तो ये लोग तो कभी ये शो करेंगे ही नहीं और तब तक तो बिल्कुल नहीं करेंगे जब तक कि इलेक्शन चल रहा है, वोटिंग चल रही है। छठे दौर का मतदान संपन्न हो गया है, अब अंतिम चरण का एक जून को है, उस दिन एग्जिट पोल भी आएँगे और उसके तीसरे दिन फिर चार जून को रिजल्ट आ जाएँगे। और जो हम शुरू से कहते आए हैं कि ये देश अब जाग चुका है, राष्ट्रवादी जाग चुके हैं। हाँ, कहीं-कहीं शिथिलता है अभी भी, कहीं-कहीं उदासीनता है, कुछ कमजोरियाँ हैं हम लोगों के भीतर। उन कमजोरियों को अगर दूर कर लेंगे तो ये जितनी विकास विरोधी और विनाश के कामों में लिप्त ताकतें हैं, ये ऐसी अलग थलग होंगी कि ढूंढे नहीं मिलेंगी। तो ज़रूरी है कि अपनी जागरूकता बढ़ाई जाए, सजगता बढ़ाई जाए, अपने कर्तव्यों के प्रति, अपने अधिकारों के प्रति थोड़ा और जागरूक हुआ जाए और जितनी भी राष्ट्रवादी ताकतें हैं वो सब सजग होकर के अब देश की पहरेदारी करें, ये बहुत ज़रूरी है। तो दिल्ली का मेरे पास है इस समय आंकड़ा। दिल्ली में थोड़ा कम मतदान हुआ है, पर जब अंतिम आंकड़े आएंगे तो हम देखेंगे कि पिछली बार के और इस बार के जो मतदान के आंकड़े हैं उनमें कोई बहुत ज़्यादा अंतर होगा नहीं। जैसे देश भर में हमने पिछले पांच चरणों में भी देखा है, इस छठे चरण में भी हम देखेंगे जब सुधर करके अंतिम आंकड़े आएंगे, और दिल्ली का भी यही हाल रहने वाला है। दिल्ली का जहां तक प्रश्न है, आप जानते हैं कि इस चुनाव प्रचार के दौरान ही अरविंद केजरीवाल के तिहाड़ से 21 दिन के लिए जमानत पर रिहा होने के बाद एक बड़ा कांड हो चुका है। इन्हीं के सरकारी आवास पर हो चुका है, सीएम हाउस में इन्हीं की मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, इनकी बड़ी करीबी रही स्वाति मालीवाल के साथ, इन्हीं के निजी सचिव ने, विभव कुमार ने मारपीट की है। वो मारपीट की तस्दीक हो चुकी है, प्रमाणित हो चुकी है, मेडिकल रिपोर्ट आ चुकी हैं, चार जगह उनको चोट है। अब ये भी लगभग साफ हो चुका है कि किसी मुख्यमंत्री के निजी सचिव की कम से कम इतनी औकात नहीं होती है कि वो पार्टी की किसी महिला सांसद पर हाथ उठाए। यानी पीछे से वो गाइडेड था, उसमें हवा भरी गई थी, चाबी भरी गई थी और उसने वो काम कर दिया जो उसको कहा गया था। अब वो अरविंद केजरीवाल ने कहा है या सुनीता केजरीवाल ने कहा है, इसकी जांच पड़ताल पुलिस करेगी। कई पहलू इसके हैं, लेकिन ये जो कंट्रोवर्सी हुई है स्वाति मालीवाल वाली, इसने दिल्ली में तो वैसे ही लोकसभा चुनाव के दृष्टिगत मैं बात कर रहा हूं, आम आदमी पार्टी कभी भी कोई बड़ी चुनौती देने वाली पार्टी बीजेपी या नरेंद्र मोदी को नहीं रही है। 2014 में भी देख लीजिए, 2019 में भी देख लीजिए, ये तीसरे नंबर की ही फोर्स रही है, पार्टी रही है। सेकंड नंबर पर अधिकांश सीटों पर कांग्रेस पार्टी ही रही, 14 में भी और 19 में भी। इसके बावजूद राहुल गांधी ने जिस तरीके से इनके सामने घुटने टेके हैं और सात में से केवल तीन सीटों पर कांग्रेस लड़ रही है और चार पर आम आदमी पार्टी को लड़ने दिया जा रहा है, ये अपने आप में आश्चर्य का विषय है।
और इससे ज़्यादा शर्मनाक स्थिति और क्या होगी कि राहुल गांधी और उनकी मम्मी सोनिया गांधी आम आदमी पार्टी के कैंडिडेट सोमनाथ भारती को वोट करने के लिए गई। ये जिस इलाके में रहते हैं वहाँ से कांग्रेस का प्रत्याशी ही चुनाव नहीं लड़ रहा है, आम आदमी पार्टी का चुनाव लड़ रहा है। तो ये आम आदमी पार्टी को वोट देने के लिए गए। अपनी झेप मिटाने के लिए पिछले दिनों एक सभा में राहुल गांधी ने कहा कि हम आम आदमी पार्टी को वोट देंगे और अरविंद केजरीवाल और उनका परिवार कांग्रेस पार्टी को वोट देगा। तो ठीक है, मन समझाने के लिए ये ख्याल अच्छा है, तो अगर इससे उनको तसल्ली मिल रही हो तो अच्छी बात है। लेकिन अतीत में अरविंद केजरीवाल सोनिया गांधी के बारे में भी, राहुल गांधी के बारे में भी, कांग्रेस के बारे में भी किस किस तरह की अभद्र टिप्पणियां कर चुके हैं, ये अब सोशल मीडिया पर वो वीडियो आपको तैरते हुए मिल जाएंगे। लेकिन राजनीतिक मजबूरी देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता का आलम देखिए कि सब एक दूसरे को गालियां देने वाले इकट्ठे होकर के नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी को हराने के लिए मेल मिलाप करके चुनाव लड़ रहे हैं। पर जो सूचना है, चूंकि भारतीय जनता पार्टी ने बड़े करीने से बड़ा गहन अध्ययन अन्वेषण करवा करके ये देख लिया था कि कौन-कौन से 2019 के विजयी सांसद हैं जिनको बदला जा सकता है या बदला जाना चाहिए, तो उन्होंने मनोज तिवारी को छोड़ करके जो उत्तर पूर्वी दिल्ली से चुनाव जीत करके आए थे, बाकी सबको चेंज कर दिया था। उत्तर पश्चिमी दिल्ली से हंसराज हंस की जगह योगेंद्र चंदोलिया को उन्होंने कैंडिडेट बनाया। इसी तरह पूर्वी दिल्ली से गौतम गंभीर की जगह हर्ष मल्होत्रा को लेकर के आए और बांसुरी स्वराज को नई दिल्ली से मीनाक्षी लेखी की जगह लेकर के आए। यहाँ तक कि पश्चिमी दिल्ली, जहाँ से सबसे बड़े अंतर से प्रवेश वर्मा जीते थे, उनको भी रिप्लेस कर दिया कमलजीत सहरावत जो लेडी हैं उनसे। और दक्षिण दिल्ली में रमेश विधूड़ी की भी अच्छी जीत हुई थी, उनकी जगह भी रामवीर विधूड़ी को ले आए। तो कुल मिलाकर के भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरीके से अपनी चालें चली, प्रत्याशी बदले, रणनीति बनाई, कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के आपस में गठजोड़ के बावजूद किसी भी सीट पर, किसी भी सीट पर ये लोग टक्कर देते हुए दिखाई नहीं दे रहे हैं। नई दिल्ली में बांसुरी स्वराज के सामने सोमनाथ भारती आम आदमी पार्टी का, चांदनी चौक में प्रवीण खंडेलवाल के सामने जेपी अग्रवाल, बुजुर्ग नेता हैं कांग्रेस के, उन्यासी साल के। पूर्वी दिल्ली में हर्ष मल्होत्रा के सामने कुलदीप कुमार जो एमएलए आम आदमी पार्टी के। उत्तर पूर्वी दिल्ली, जैसा मैंने कहा कि मनोज तिवारी लड़ रहे हैं, उनके सामने ले आए वो टुकड़े टुकड़े वाले को, कन्हैया कुमार को। अब कल मैं रोहतक में था, वहाँ एक सीनियर पत्रकार ने मुझसे पूछा कि साहब मनोज तिवारी का क्या होगा, ये नहीं पूछा कि कन्हैया कुमार का क्या होगा। तो मुझे आश्चर्य भी हुआ, मैंने उनसे उनको कहा कि मनोज तिवारी तो अच्छे खासे बहुमत से जीतने वाले हैं, कन्हैया कुमार को कौन सीरियसली लेता है? अरे भाई, कांग्रेस पार्टी के नेताओं ने ही सीरियसली नहीं लिया, कई नेता छोड़ करके चले गए, यहाँ तक के प्रदेश अध्यक्ष अरविंदर सिंह लवली ने भी इस्तीफा दे दिया कि ये बाहरी लोगों को ला करके आप लड़ा रहे हैं। उदित राज को लड़ा दिया उत्तर पश्चिम दिल्ली से, और इनको खड़ा कर दिया मनोज तिवारी के सामने कन्हैया कुमार को। ये तो 2019 में बेगूसराय में गिरिराज सिंह के सामने बुरी तरह से हारे थे, इनको अब दिल्ली ले आए। तो कांग्रेस पार्टी कैसे फैसले ले रही है, ये अपने आप में जो है एक बड़ा प्रश्न चिन्ह लगता है। तो उत्तर पश्चिम से मैंने बता ही दिया है कि योगेंद्र चंदोलिया जो बीजेपी के कैंडिडेट हैं, जो हंसराज हंस की जगह लाए गए हैं, उनको उदित राज को उनके सामने जो है उतारा गया है। और पश्चिम दिल्ली में महाबल मिश्रा को लिया है, यह कांग्रेस के नेता को पकड़ करके ले आए। और पिछले चुनाव में महाबल मिश्रा भी बड़े अंतर से, ढाई लाख के ज़्यादा अंतर से चुनाव हारे थे भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट के खिलाफ। बल्कि बहुत बड़ी विक्ट्री जो है उन्होंने दर्ज की थी प्रवेश वर्मा ने, ढाई लाख नहीं इससे भी ज़्यादा की थी। अच्छा, दक्षिण दिल्ली में रामवीर विधूड़ी के सामने एक आम आदमी पार्टी के पहलवान जी लड़ रहे हैं, सही राम करके। कुछ जानकारी मैं आपको पिछले चुनाव की देना चाहता हूं, तो उससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि इस बार का जो ये इलेक्शन था, भले ही अरविंद केजरीवाल, उनकी पत्नी और तमाम रोड शो, प्रेस कॉन्फ्रेंस और तमाम आरोप प्रत्यारोप, वो सारी चीज़ें अरविंद केजरीवाल चूँकि बाहर आ गए सुप्रीम कोर्ट की मेहरबानी से, तो उन्होंने करने की कोशिश की है। लेकिन जो ये स्वाति मालीवाल वाला कांड हो गया, इसने तो जो रही सही कसर थी उसमें इनकी भद पिटवा दी और इनको बहुत डिफेम मिला, बहुत बदनामी मिली।
चांदनी चौक में भारतीय जनता पार्टी को पिछली बार तिरपन प्रतिशत वोट मिले थे, कांग्रेस को तीस प्रतिशत वोट मिले थे, आम आदमी पार्टी को पंद्रह प्रतिशत वोट मिले थे। तो कांग्रेस के और आम आदमी पार्टी को वोट जोड़ दें तो पैंतालीस प्रतिशत बैठते हैं और भाजपा को मिले थे तिरपन परसेंट, यानी आठ प्रतिशत का अंतर इन दोनों के मिल जाने के बावजूद वहां आप देखिए। और नॉर्थ ईस्ट में भाजपा को चौवन परसेंट मिले थे, कांग्रेस को केवल उन्नीस परसेंट मिले थे, आम आदमी पार्टी को केवल तेरह प्रतिशत मिले थे। यानी इन दोनों के मिला लें तो बत्तीस प्रतिशत बैठते हैं और उसको कितने मिले थे बीजेपी को? चौवन। तो कहाँ बत्तीस परसेंट दोनों के मिला करके और कहाँ अकेले बीजेपी के चौवन परसेंट। ईस्ट दिल्ली में भी बीजेपी को पचपन प्रतिशत वोट शेयर मिला था, कांग्रेस को चौबीस परसेंट मिला था और आम आदमी पार्टी को सत्रह परसेंट मिला था। यानी दोनों के मिलाकर के भी इकतालीस ही रह जाते हैं और बीजेपी को पचपन मिले थे। तो यहां भी आप अंतर देख लीजिए। नई दिल्ली में पचपन प्रतिशत वोट बीजेपी को मिले थे, मीनाक्षी लेखी को, और कांग्रेस को सत्ताईस परसेंट। कहाँ सत्ताईस परसेंट, कहाँ पचपन परसेंट, और आम आदमी पार्टी को केवल सोलह परसेंट। इनके पच्चीस और ये उन्नीस और सत्रह मिला लें तो सत्ताईस और सोलह मिला लें तो ये तैंतालीस परसेंट बैठते हैं, उनको पचपन परसेंट। कहीं मतलब ये मीट आउट ही नहीं कर पाए और कोई इनका आंकड़ा ही फिट नहीं बैठ रहा है। कोई जो एक होता है ना कि आपस में कोई तालमेल हो, वो भी नहीं दिखाई दिया है। राहुल गांधी आम आदमी पार्टी के मंचों पर नहीं गए, अरविंद केजरीवाल राहुल गांधी, प्रियंका गांधी वाड्रा के उसमें शामिल नहीं हुए। वेस्ट दिल्ली में साठ प्रतिशत वोट शेयर मिला था भारतीय जनता पार्टी को, प्रवेश वर्मा को, और कांग्रेस के जो महाबल मिश्रा थे उनको उन्नीस प्रतिशत मिले थे। कहाँ साठ प्रतिशत, कहाँ उन्नीस प्रतिशत। और यहाँ आम आदमी पार्टी को भी आप देखें तो सत्रह प्रतिशत ही मिले थे। इन दोनों के भी मिला लें तो छत्तीस प्रतिशत, साठ और केवल छत्तीस प्रतिशत। फिर नॉर्थ वेस्ट में आ जाओ तो वहां भी साठ प्रतिशत वोट शेयर बीजेपी को मिला था, दो हज़ार उन्नीस की बात कर रहे हैं। कांग्रेस पार्टी को सोलह प्रतिशत और आम आदमी पार्टी को इक्कीस प्रतिशत, दोनों के मिला लो सैंतीस प्रतिशत होते हैं। तो कहाँ सैंतीस प्रतिशत, कहाँ साठ प्रतिशत। साउथ दिल्ली में बीजेपी को अकेले ही छप्पन परसेंट मिल गए थे, यानी सातों सीटों पर बीजेपी को पचास प्रतिशत से ज्यादा मिले।
और इन दोनों को मिलाकर के उनतालीस प्रतिशत। चांदनी चौक में बीजेपी को तिरपन, नॉर्थ ईस्ट में चौवन, ईस्ट दिल्ली में पचपन, नई दिल्ली में पचपन, वेस्ट दिल्ली में साठ प्रतिशत, नॉर्थ वेस्ट में साठ प्रतिशत, साउथ में छप्पन प्रतिशत। तो जब एक पार्टी को, बीजेपी को पचास प्रतिशत से ज़्यादा ही वोट मिल रहे हैं, तो फिर तो चाहे दो पार्टी मिल लो या तीन पार्टी मिल लो विपक्ष की, उससे क्या फर्क पड़ने वाला है। इसलिए दिल्ली में जिस तरह के हालात रहे हैं, इसमें कहीं कोई बदलाव देखने को नहीं मिलता है और जो वोटिंग ट्रेंड रहा है उसमें भी यही सिचुएशन रही है। यानी दिल्ली पूरी तरीके से भारतीय जनता पार्टी के पीछे खड़ी है, नरेंद्र मोदी के पीछे खड़ी हुई है। एक और आंकड़ा दे दूं मैं आपको, बड़ा दिलचस्प है, कुछ लोगों को पता होगा, कुछ भूल गए होंगे। साउथ दिल्ली से 2019 में राघव चड्ढा लड़े थे और तीन लाख सड़सठ हजार के अंतर से हारे थे। नॉर्थ ईस्ट से शीला दीक्षित लड़ी थी और तीन लाख छियासठ हजार वोटों से मनोज तिवारी से हार गई थी। ईस्ट दिल्ली में अरविंदर सिंह लवली जो कांग्रेस के नेता हुआ करते थे वो लड़े थे, आजकल तो बीजेपी में आ गए हैं, और वो हारे थे तीन लाख इक्यानवे हजार के अंतर से। अजय माकन भी लड़े थे 2019 में नई दिल्ली से और वो मीनाक्षी लेखी से हारे थे दो लाख छप्पन हजार वोटों से। और गौतम गंभीर के सामने ये जो आतिशी मार्लेना है ये तीसरे नंबर पर चली गई थी। अच्छा, जेपी अग्रवाल जो चांदनी चौक से लड़ रहे थे, वो उनको हर्षवर्धन ने, डॉक्टर हर्षवर्धन ने दो लाख अट्ठाईस हजार वोटों से हराया था। महाबल मिश्रा जिनकी मैं चर्चा कर रहा था, <coughs> पश्चिमी दिल्ली से प्रवेश वर्मा ने इनको पांच लाख अठहत्तर हजार वोटों से हराया था। तो ये ठीक है, चुनाव की एक औपचारिकता हुई है पूरी, लेकिन जो ट्रेंड मिले हैं और जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी ने अपने सात में से छह कैंडिडेट चेंज कर दिए, उसमें तो ये अरविंद केजरीवाल हों, राहुल गांधी, प्रियंका वाड्रा हों, कोई भी हों, कहीं दिखाई नहीं दिए हैं। और दिल्ली में सात की सात सीटें मैं तो कहूँगा कि हैट्रिक मारने वाली है बीजेपी। 2014 में भी सभी सात सीटें जीती, 2019 में भी जीती और 2024 में भी बीजेपी ही सातों सीटें जीतने जा रही है। अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें। अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तो आपको पहुंचते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।